आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें बताना है कि दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा कोबरा का या नाजा नाजा का डिस्टिंग्विशिंग फीचर है। अब ये एक तरह का स्नेक होता है। नाजा जीनस में जो भी स्नेक्स होते हैं उन्हें हम कोबरा का नाम देते हैं और इंडियन कोबरा के नाम से जनरली इसे जाना जाता है, लेकिन किंग कोबरा से ये एकदम अलग है। किंग कोबरा ओफियोफेगस जीनस में आ जाता है, इसको हम इंडियन कोबरा के नाम से जानेंगे। तो अगर अपने ऑप्शंस को देखें, एजाइल हैबिट दिया हुआ है। एजाइल हैबिट या एजिलिटी का मतलब होता है कि वो जल्दी मूव करता है फुर्ती से, लेकिन ये इसका डिस्टिंग्विशिंग फीचर नहीं है क्योंकि कई सारे ऐसे स्नेक्स हैं जो इससे भी तेज़, ज़्यादा तेज़ी से मूव कर सकते हैं, इसीलिए ये हमारा यहाँ पर सही आंसर नहीं होगा। फिर ब्लैक कलर जो दिया हुआ है, इसकी अगर कलरेशन देखते हैं अगेन काफ़ी वेरिंग होती है। ये ब्लैक के अलावा ग्रे कलर का भी हो सकता है, येलो कलर का भी हो सकता है और इसके अलावा रेडिश कलर का भी हमें ये मिल जाता है। तो इसीलिए ब्लैक कलर इसका डिस्टिंग्विशिंग फीचर नहीं है। डिफरेंट कलरेशन इसमें हमें देखने को मिलती हैं। फिर हुड जो हम टर्म यूज़ कर रहे हैं ये हम सांप के फन के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन अगेन कोबरा या नाजा नाजा इकलौता ऐसा स्नेक नहीं है जिसमें हमें हुड मिलेगा, तो ये यहाँ पर गलत बात हो जाएगी। फोर्थ ऑप्शन अगर देखते हैं तो हुड लिखा हुआ है, हुड इसके पास होता तो है, ये सही बात है। और थर्ड लार्जेस्ट सप्रालेबियल्स, अब जो सप्रालेबियल्स टर्म हम यूज़ करते हैं ये हम इसके स्केल्स के लिए यूज़ करते हैं, जो इसके अपर लेबियल या सुप्रालेबियल स्केल्स होते हैं वो होते कहाँ पर हैं, ये इसके जॉ के अलोंग, इसकी माउथ की ओपनिंग को सराउंड करने वाले स्केल्स होते हैं जो इसके अपर जॉ के अलोंग हमें मिलते हैं। तो टोटल सात इसके बाद सप्रालेबियल स्केल्स होते हैं, लेकिन उसमें से जो तीसरा होता है वो सबसे बड़ा होता है, तो ये यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। अगर हमें नाजा नाजा को दूसरे स्नेक से डिस्टिंग्विश करना है तो ऑप्शन डी हम इसका डिस्टिंग्विशिंग फीचर यूज कर सकते हैं कि इसके पास हुड होगा और इसके जो सप्रालेबियल स्केल्स होंगे नंबर में सेवन होंगे, लेकिन इनमें से तीसरा सबसे बड़ा होगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी मार्क कर देंगे।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।